हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त संदीप और स्वागत है आपका मेरे चैनल में, जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं थ्योरी ऑफ कंप्यूटेशन पर। इससे पहले वाले वीडियोस में हमने डिस्कस किया था कि Moore machine यदि हमको दी हुई है तो उसको हम किस तरह से Mealy machine में कन्वर्ट करते हैं, और आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि यदि हमको Mealy machine दी हुई है तो हम उसको किस तरह से Moore machine में कन्वर्ट करेंगे। कन्वर्जन के लिए हम ट्रांजिशन डायग्राम का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं ट्रांजिशन टेबल का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो टेबल दी हुई है वो Mealy machine की दी हुई है और इसको लेकर हमको Moore machine में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों यदि आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखे तो उन वीडियोस को आप जरूर देख लें, क्योंकि जो टीओसी का जो सिलेबस होता है उसमें एक वीडियो दूसरे वीडियो से लिंक रहता है। तो मैंने सारे जितने भी वीडियोस होते हैं सबकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो यदि आपको प्रीवियस वीडियो में कोई भी वीडियो देखना है तो आप उस लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अब यहाँ पे देखिए स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा समझना है, बहुत ही ईजी चीज़ें हैं। अगर आप स्टेप बाय स्टेप साथ में करते हुए चलोगे तो आपको पूरा यहाँ पे समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे जो हमको Mealy machine दी हुई है तो उसका जो आप टेबल देखते हो वहाँ पे क्या होता है, प्रेजेंट स्टेट दी रहती है और जो करंट इनपुट होता है, करंट स्टेट होती है, उसके आधार पर हमको क्या मिलता है, आउटपुट मिलता है। और जब Moore machine में हम बनाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, जो स्टेट होती है उसके अकॉर्डिंग हमको आउटपुट लिखना रहता है। सबसे पहले यहाँ पर हम क्या करते हैं, इंटरमीडिएट Mealy machine बनाते हैं, मीन्स इंटरमीडिएट स्टेट यहाँ पे बनाते हैं। तो पहले यहाँ से एक टेबल बनेगी और फिर एक फाइनल टेबल उसके बाद में बनेगी। तो यहाँ पे हमको दो बार टेबल बनाना है। तो फर्स्ट जो टेबल है वो हमारी इंटरमीडिएट कहलाएगी। अब इसमें हमको क्या करना रहता है, तो यहाँ पे देखिए जो स्टेट है हमारी, जैसे मान लीजिए Q1 है, सबसे पहले स्टेट क्या है, Q1 है। Q1 के यदि हम आउटपुट यहाँ पे देखें तो क्या लिखा हुआ है, वन लिखा हुआ है। अब Q1 यहाँ पे भी है और इसका आउटपुट भी क्या है, वन है। That means Q1 जहाँ पे भी है उसका आउटपुट क्या आ रहा है, वन आ रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि Q1 का आउटपुट क्या है हमारे पास, वन है। तो Q1 एक ही स्टेट रहेगी जिसको हम Q1 ही बोलेंगे। इसके बाद यदि हम Q2 देखें तो Q2 का आउटपुट एक जगह क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है, और Q2 का आउटपुट एक जगह जीरो मिल रहा है। तो जो Q2 state है हमारे पास वो दो पार्ट में स्प्लिट हो जाएगी। पहली स्टेट क्या कहलाएगी, Q2, और आउटपुट क्या है, जीरो। तो इसको हम क्या बोलेंगे, Q2 zero. और एक बार क्या हो रहा है, Q2 के साथ क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है, तो Q2 और यहाँ पे आउटपुट क्या है, वन है। तो यदि किसी स्टेट का आउटपुट अलग अलग मिल रहा है तब हम उस स्टेट को क्या करते हैं, स्प्लिट कर देते हैं। जैसे कि यहाँ पे Q2 का आउटपुट एक जगह जीरो है और एक जगह वन है, तो हमने इसको स्प्लिट कर दिया है Q2 zero में और Q2 one में। इसके बाद Q3 को देखते हैं। Q3 का आउटपुट यहाँ पर भी जीरो है, Q3 का आउटपुट यहाँ पर भी जीरो है, तब Q3 को हमको स्प्लिट नहीं करना है। फिर हम देखते हैं Q4 को। Q4 को यदि हम देखते हैं तो Q4 का आउटपुट एक जगह वन है और Q4 का आउटपुट एक जगह जीरो है, तो ये स्टेट भी स्प्लिट होगी। तो एक स्टेट बनेगी Q4 zero क्योंकि आउटपुट जीरो मिल रहा है, और एक जगह मिलेगा Q4 one क्योंकि आउटपुट वन मिल रहा है। तो इस तरह आपको सबसे पहले टेबल में से क्या देखना है कि ऐसी कौन-कौन सी स्टेट है जिनको अलग-अलग आउटपुट मिल रहा है। यदि स्टेट को सेम आउटपुट मिल रहा है तो स्टेट को स्प्लिट नहीं करना है, और यदि स्टेट में आउटपुट अगर अलग-अलग मिल रहे हैं तो आपको उस तरह से उसको स्प्लिट कर देना है। ठीक है, अब इसके बेस पर इस टेबल को हम फिर से बनाएंगे, तो फिर से बना लेते हैं। अब हमने टेबल को फॉर्मेट बना लिया है, टेबल आपकी यही बनेगी, बस यहाँ पर आप नई स्टेट्स आपको इंट्रोड्यूस करनी है। सबसे पहली स्टेट क्या है, क्यू वन। क्यू वन को हमने स्प्लिट नहीं किया तो क्यू वन यहाँ पर आ गया। क्यू वन के सामने क्या लिखा हुआ है, Q three zero, Q two zero. लेकिन अब आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि क्यू टू जो है उसको स्प्लिट कर दिया था हमने क्यू टू जीरो और क्यू टू वन में। अब यहाँ पे क्यू थ्री को स्प्लिट नहीं किया है तो क्यू थ्री को वैसा का वैसा लिख दिया, लेकिन यहाँ पे क्यू टू के साथ आउटपुट क्या है, जीरो है। तो यहाँ पे आउटपुट के साथ जीरो था तब हमने उसको क्या नाम दिया था, क्यू टू जीरो। तो यहाँ पे इसको क्या लिख देना है, क्यू टू जीरो लिख देना है। अगला क्या है, क्यू टू। क्यू टू को स्प्लिट किया है क्यू टू जीरो में, तो यहाँ पे इसको स्प्लिट किया क्यू टू जीरो में और क्यू टू वन में, ठीक है। अब क्यू टू के सामने जो लिखा हुआ है इस रो को पूरा यहाँ पे रिपीट करना है, तो यहाँ पर आ गया Q one one, Q four zero, again Q one one, Q four zero. लेकिन यहाँ पर आप देख रहे हैं कि क्यू वन स्प्लिट नहीं हुआ था तो क्यू वन को हमने वैसा का वैसा लिख दिया, लेकिन क्यू फोर फिर से स्प्लिट हुआ था क्यू फोर जीरो और क्यू फोर वन में, तो यहाँ पे क्यू फोर के साथ आउटपुट क्या है, जीरो है, इसलिए यहाँ पे क्यू फोर जीरो हो जाएगा और ये भी क्यू फोर जीरो हो जाएगा। इसके बाद क्या है, क्यू थ्री, क्यू थ्री को स्प्लिट नहीं किया था तब क्यू थ्री एक ही बार आएगा क्यू थ्री, और सामने क्या आएगा क्यू टू वन, और इस तरफ आएगा क्यू वन वन। अब यहाँ पे भी क्या है कि क्यू वन तो हमारे स्प्लिट नहीं हुआ था, लेकिन क्यू टू स्प्लिट हुआ था, क्यू टू स्प्लिट हुआ था हमारे क्यू टू जीरो और क्यू टू वन में, तो यहाँ पे क्यू टू के साथ आउटपुट क्या है, वन है, तो इसलिए यहाँ पे क्या जाएगा, क्यू टू वन आ जाएगा। इसके बाद क्या है, क्यू फोर है, तो यहाँ पे आ गया क्यू फोर जीरो और क्यू फोर वन। इसके सामने क्या लिखा हुआ है, क्यू फोर वन, तो यहाँ पे हमने लिख दिया क्यू फोर वन, और यहाँ पे क्या है, क्यू थ्री जीरो। रिपीट करना है इसको, तो रिपीट कर दिया इसके सामने क्यू फोर वन, और यहाँ पे आ गया क्यू थ्री जीरो। फिर से वही है कि यहाँ पे आउटपुट क्या है, वन है, इसलिए वन हो गया, और यहाँ पे भी आउटपुट क्या है, वन, तो यहाँ पे भी वन हो गया। तो इस तरह से हमारी जो टेबल है वो इस तरह से अब यहाँ पे बन गई है। अब ये जो टेबल हमको मिली है इसको कन्वर्ट करेंगे अब हम Moore machine में। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कि अभी किस में कन्वर्ट होने वाली है, ये Moore machine में कन्वर्ट होने वाली है। Moore machine में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो हमारे पास टेबल किस तरह बनती है, प्रेजेंट स्टेट, यहाँ पर हम लिखते हैं नेक्स्ट स्टेट, यहाँ जाता है हमारा इनपुट जीरो और इनपुट वन, और यहाँ पे बताते हैं अब हम आउटपुट, ठीक है, इस तरह से।
ओके, अब यहाँ पे देखिए तो स्टेट अब हमारे पास क्या क्या बन गई है। स्टेट हमारे पास है Q one, Q two zero, Q two one, Q three, Q four zero और क्यू फोर वन। ये इतनी स्टेट हमारे पास यहाँ पे बन गई है। ओके, अब इन सब के लिए हमको ट्रांजिशन लिखना है। तो ट्रांजिशन बिल्कुल आपको यहाँ से उठा के लिख देना है सेम। तो ट्रांजिशन तो हम यहाँ से देख लेंगे कि क्यू वन पे जीरो देंगे तो कहाँ पे पहुँचेंगे और क्यू वन पे वन देंगे तो कहाँ पे पहुँचेंगे। अब बात आती है कि आउटपुट आपको किस तरह लिखना है। तो देखिए आउटपुट देखने के लिए जैसे हम क्यू वन का आउटपुट देखना चाहते हैं तो आउटपुट आपको इस तरफ से देखना है। क्यू वन का यदि आउटपुट आप यहाँ पे देखेंगे तब भी वन मिलेगा और क्यू वन का आउटपुट यदि आप यहाँ पे देखेंगे तब भी वन मिलेगा। मीन्स क्यू वन का आउटपुट क्या है हमारे पास, वन है। यदि आपने सबको सही सही किया हुआ होगा तो यहाँ पे जितनी तरह जहाँ भी सेम स्टेट लिखी हुई होगी उसका आउटपुट भी सेम आएगा। जैसे क्यू वन जहाँ जहाँ लिखा है तो उसका आउटपुट क्या आ रहा है, वन आ रहा है। फिर आता है क्यू टू जीरो, तो क्यू टू जीरो कहाँ लिखा हुआ है, एक ही जगह लिखा हुआ है, उसका आउटपुट क्या है, जीरो। तो क्यू टू जीरो का आउटपुट क्या आ गया, जीरो आ गया। Q two one, Q two one देखिए यहाँ पे भी वन लिखा हुआ है, है ना, और क्यू टू वन एक ही जगह है तो वन आ गया। फिर जैसे क्यू थ्री है, क्यू थ्री जहाँ जहाँ भी लिखा हुआ है, देखिए क्यू थ्री एक दो तीन जगह लिखा हुआ है और तीनों जगह क्या लिखा हुआ है, जीरो लिखा हुआ है, तो इसका आउटपुट क्या हो गया, जीरो हो गया। फिर यदि हम क्यू फोर जीरो के बारे में बात करें तो क्यू फोर जीरो देखिए दो जगह लिखा हुआ है, दोनों ही जगह उसका आउटपुट क्या है, जीरो है, तो क्यू फोर जीरो का आउटपुट क्या हो गया, जीरो हो गया। Q four one, Q four one भी आपका दो जगह लिखा हुआ है, दोनों ही जगह क्या लिखा हुआ है, वन, तो यहाँ पे क्यू फोर वन का आउटपुट क्या हो गया, वन हो गया। ठीक है, तो ये इनके आउटपुट हो गए। ट्रांजिशन देख लेते हैं, जीरो पे क्या क्या ट्रांजिशन है, क्यू थ्री वन पे है, क्यू टू जीरो, फिर क्यू टू जीरो का क्या है, क्यू वन और Q four zero, Q two one का है Q one, Q four zero, Q three का है Q two one, Q one, Q four zero का है Q four one, Q three, और क्यू फोर वन का क्या है, Q four one, Q three. Okay friend, तो ये है Moore machine का टेबल। तो इस तरह से हम हमारे जो ट्रांजिशन टेबल दी हुई है जो कि Mealy machine की होगी, तो आप उसको इस तरह से कन्वर्ट कर सकते हो Moore machine में। तो दोस्तों यदि आपको आज का वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.